Hello everyone, welcome to Abhimanu IAS. I hope you all are doing great. My name is Akshay Soni, Reasoning Mentor at Abhimanu IAS, and welcome again to the Abhyas 2.0 जो कि हरियाणा सिविल सर्विसेज का 2024 के लिए। तो ये फास्ट ट्रैक बैच है, ठीक है, जिसमें कि हम रिवीजन जो है करते हैं जो भी टॉपिक्स हैं और पी वाई क्यूज़ को हम इसमें डिस्कस करते हैं, ठीक है। तो आज का जो रीजनिंग का सेशन है इसमें आज हम डिस्कस करेंगे decision making, an important topic for your CSAT point exam point of view, क्योंकि प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन की अगर हम बात करें, क्वेश्चन पेपर की बात करें 2023, तो उसमें आपके पांच क्वेश्चन इसमें आए थे। तो उन्हीं पांच क्वेश्चन को मैं डिस्कस करूंगा और साथ ही साथ आपको मैं इसमें कुछ एडेड क्वेश्चन भी हैं उनको भी मैं इसमें डिस्कस करूंगा। तो सेशन को शुरू करते हैं। सबसे पहले देखिए डिसीजन मेकिंग जो कि आपका आज का टॉपिक है, इसका प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर को डिस्कस करेंगे और साथ ही साथ मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो एच सी एस प्रीलिम ये फास्ट ट्रैक बैच जो है इसको आप अवेल कर सकते हैं फॉर थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़, ठीक है। देखिए abhimanu IAS जो कि नंबर वन इंस्टीट्यूट है फॉर HCS prepration, इसके 41 प्लस सिलेक्शन थी 2021 में एंड 27 प्लस सिलेक्शन थी 2022 में, ठीक है। तो देखिए इस बैच में क्या क्या चीज़ें अवेलेबल है। इसमें आपको ऑफलाइन क्लासेस मिल रही हैं, ऑनलाइन क्लासेस हैं, CSAT classes, PDF and notes, test series and mentorship, ये सभी चीज़ें इसमें अवेलेबल हैं, ठीक है। देखिए सबसे पहले हम इसमें कॉन्सेप्ट को डिस्कस करते हैं। सबसे पहले आपका जो कॉन्सेप्ट है, मतलब जो डिसीजन मेकिंग, इसका मीनिंग क्या है, इसको सिलेक्शन क्राइटेरिया भी बोला जाता है। सिलेक्शन क्राइटेरिया मतलब आपको क्या दिया जाएगा, किसी भी पर्सन की सिलेक्शन है उसको एक क्राइटेरिया उसको सेट किया जाता है, चाहे वो जॉब के रिगार्डिंग हो या उसकी एडमिशन के रिगार्डिंग हो, ठीक है, या कुछ और, हमें कुछ चीज़ को सिलेक्ट करना तो उसके रिगार्डिंग क्राइटेरिया सेट किया जाता है। अगर उन चीज़ों को, उन कंडीशंस को जो है वो पर्सन क्वालिफाई करता है, या कुछ चीज़ हमें कोई परचेज करनी है, ठीक है, ऑनलाइन परचेज करनी है, ऑफलाइन परचेज करनी है, अगर हमारे जो क्राइटेरिया सेट किया है उसके अकॉर्डिंग है तो हम उसको परचेज करते हैं। उसी तरह से यहाँ पे भी चीज़ें आपको अवेलेबल है, ठीक है। देखिए ये क्या दिया जाता है, we need to analyse the criteria of the selection, ठीक है, कैंडिडेट की सिलेक्शन है या कोई अगर अगर आप मान के चलें टेस्ट सीरीज की सिलेक्शन है तो उसकी सिलेक्शन है, तो हमें क्या करना चाहिए, हमें उसके जो भी क्राइटेरिया है उसको पहले हमें एनालाइज करना है। उसके बाद क्या करना है, उसके ऊपर जो क्वेश्चंस होंगे, ठीक है, उनको हमें देखना है कि इसके ऊपर क्वेश्चन क्या पूछा गया है, ठीक है। आपको डायरेक्ट क्वेश्चन भी आ सकता है, डायरेक्टली जैसे कि कोई चीज़ दे दी, बता, उसमें बताना है हमें कि ये सिलेक्ट होगी कि नहीं, या आपको कॉम्प्लेक्स क्वेश्चन जिसमें कि क्या क्या चीज़ें इन्वॉल्व होती हैं, इसमें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होता है जॉब के रिगार्डिंग, ट्रेनिंग के रिगार्डिंग और एडमिशन के रिगार्डिंग, ठीक है। तो ये सारी चीज़ों का आपको ध्यान रखना है, ठीक है। हमें कोई भी अपनी तरफ से अज्यूम नहीं करना है, अपनी तरफ से अज्यूम नहीं कर सकते, ठीक है। जो भी गिवन होगा, जो भी हमें इन्फॉर्मेशन गिवन होगी उसके अकॉर्डिंग ही हमें चलना है, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले जो कि आपका 2023 में जो क्वेश्चन आया था HCS 2023 सी सेट, इस क्वेश्चन में आप देखिए, इसमें आपको मैं बता देता हूँ, यहाँ पे आपको दिया गया है इसमें कि जो है उसको क्या करना है, उसको सिलेक्शन होगी। ये क्वेश्चन है, ठीक है। ये उसका क्राइटेरिया दिया है कि क्राइटेरिया क्या है, ठीक है। तो क्राइटेरिया में अगर आप ध्यान से देखें, इसमें Mrityunjay is planning to buy a test series for CAT exam, ठीक है, कैट एग्जाम के लिए चाहिए। Following I are the criteria for the selection of any online portal fixed by him. कुछ उसने क्राइटेरिया सेट किया है, क्राइटेरिया क्या है अब देखिए, 25 full mock, full length mock test होने चाहिए, ये उसमें होना चाहिए, ठीक है, टेस्ट सीरीज में। और उसके जो है 8 साल के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर जो है उसमें इंक्लूडेड होने चाहिए। साथ ही साथ देखिए उसमें क्या है, मोर देन 10,000 क्वेश्चन होने चाहिए, प्रैक्टिस क्वेश्चन, ठीक है, उस पोर्टल में अवेलेबल होने चाहिए। और साथ ही साथ देखिए if any portal satisfy all the, अब देखिए ये आ गया, ये चीजें होनी चाहिए। अब यहाँ पे क्या किया उन्होंने, कुछ एक्सेप्शन लगा दी, अगर इनमें से कोई चीज नहीं हो रही है तो देखिए, if any portal satisfy all the above criteria except one, पहला क्या है, पहला पॉइंट ये है, must contain 25 full, full length mock test. अगर वो नहीं है but has more than 20 mock test, 20 से ज़्यादा है, 25 नहीं है पूरे बट 20 से ज़्यादा है, 20 के मतलब 20 से ज़्यादा 21 हो सकते हैं, 22 हो सकते हैं, ठीक है। बट अगर ये चीज़ अवेलेबल है and have more than 5 previous year question papers, उसमें 5 साल के जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स है, 5 अगर अवेलेबल है तो वो क्या करेगा, उसको शॉर्ट लिस्ट, शॉर्ट लिस्ट कर लेगा, ठीक है, ये उसमें बोला है। सेकंड देखिए, if any portal satisfy all the above criteria except three, three number पे देखिए यहाँ पे क्या है, have more than 10,000 practice question, 10,000 से ज़्यादा प्रैक्टिस क्वेश्चन होने चाहिए। बट इसमें क्या बोला है कि अगर तीसरी को सेटिस्फाई नहीं करता, ऊपर वाले दो कर रहा है बट तीसरा सेटिस्फाई नहीं कर रहा, but has more than 8,000, 8,000 से ज़्यादा क्वेश्चन है, मान लो 9,000 के अराउंड है, 10,000 ना होके 9,000 है, ठीक है, प्रैक्टिस क्वेश्चन है।
देन एंड उसमें रिकॉर्डेड वीडियो क्लासेस भी अवेलेबल है। ये उसमें एडिशन है, एड ऑन चीज है। जैसे इसमें क्या था, इसमें 20 मॉक टेस्ट होने चाहिए और 5 साल के उसमें क्या होना चाहिए, पेपर्स होने चाहिए, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर होने चाहिए, तब वो शॉर्टलिस्ट करेगा। और इस केस में क्या करेगा, वो जब उसको वीडियो लेक्चर मिल जाएंगे तो वो अपने मेंटोर से उसके रिगार्डिंग पूछेगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये चीज आपको दी गई है। अब देखिए यहाँ पे क्वेश्चन आपको क्या अवेलेबल है, क्वेश्चन है लेटेस्ट क्रैक करके, लेटेस्ट क्रैक कैट करके एक जो है ऑनलाइन पोर्टल है, इसमें बोला गया है is providing online test series for CAT, it is providing 18 mock test. हमें कितने रिक्वायर्ड थे, हमें थे 25, ठीक है, 25 मॉक टेस्ट है, बट यहाँ पे 18 है, तो ये पहली कंडीशन को तो सेटिस्फाई नहीं कर रहा, ठीक है। सेकंड देखिए, and 5 years of previous question paper, 5 साल के प्रीवियस क्वेश्चन पेपर्स हैं, ठीक है। कितने रिक्वायर्ड थे, 8 साल तक के, ठीक है, तो ये भी सेटिस्फाई नहीं हो रहा, मतलब दो कंडीशन है सेटिस्फाई नहीं हो रही। It is also providing 12,000 practice question, हमें कितने रिक्वायर्ड थे, 10,000, मोर देन 10,000, ये इसमें जो है हो रहा है। बट हमें देखिए यहाँ पे पहले कंडीशन को अगर हम देखें, ये एक्सेप्ट 1 बोला था इसमें कि 25 नहीं है तो आ, इसमें कम आ रहे हैं, तो हमें कितने रिक्वायर्ड थे, कम से कम 20 तो होने चाहिए थे, 20 से ज़्यादा हमें चाहिए थे, तो ये कितने बन रहे हैं, ये ना तो पहले को बता रहा है ना ही दूसरे को, ना ही इस कंडीशन में से कोई एक आ रहा है, तो क्या होगा आपके पास, इसको शॉर्ट लिस्ट नहीं किया जाएगा, it will not be selected, ठीक है, क्योंकि इसमें जो बताई गई यहाँ पे एक्सेप्शन वो बताई गई सिर्फ एक कंडीशन के लिए, बट यहाँ पे दो कंडीशन जो है, दो जो है सिलेक्शन क्राइटेरिया वो सेटिस्फाई नहीं हो रहे, ठीक है। तो इस तरह से इसका आंसर क्या बनेगा, ऑप्शन सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है इसी की तरह, देखिए इस क्वेश्चन में गिवन है कि mister Yogendra Kumar is looking for a tenant, tenant मतलब कोई भी उसमें किराएदार ढूंढ रहा है, ठीक है, for a vacant three B H K flat in Lakshmi Nagar, ठीक है, उसको ढूंढ रहा है दिल्ली में। He has fixed some criteria for the selection of tenants for his flat. अपने देखिए अपने फ्लैट के लिए उसने क्या किया, सिलेक्शन क्राइटेरिया रखा है टेनेंट्स के लिए, क्या है वो देखते हैं। सबसे पहले must have less than 5 members in the family, less than 5, 5 से कम होने चाहिए, ठीक है, 5 पूरे जो है उससे कम होने चाहिए। All family members should be vegetarian, vegetarian होने चाहिए, ठीक है। तीसरा है मस्ट बी इंडियन, इंडियन भी होने चाहिए। तो ये तीन चीजें इसने बोली कि ये होना जरूरी है। अगर ये तीनों चीजें की कोई सेटिस्फाई करता है तो उसको सिलेक्ट कर लिया जाएगा, बट अगर if any tenant families satisfy all the above criteria except A, A देखिए ये क्या है, but has not more than 4, देखिए ए इसको सेटिस्फाई नहीं कर रहा, मतलब क्या है 5 से, इसमें बोला 5 से कम, बट इसमें 5 से ज्यादा बन रहे हैं, ठीक है, but has not more than 4 adults, चार से ज़्यादा अडल्ट नहीं चाहिए in the family and the rest of the children, then he will ask his son for the same. देखिए इसमें चिल्ड्रन का कोई ऐसा नहीं बताया गया कि एक चिल्ड्रन एक चाहिए कि दो तीन, इस तरह से कुछ भी नहीं बताया गया, बाकी चिल्ड्रन है, ठीक है। मतलब जैसे कि सात लोग हैं, ठीक है, फैमिली में, उसमें से चार अडल्ट हैं और बाकी जो तीन है वो चिल्ड्रन है, तो वो क्या होगा उस केस में वो अपने सन को पूछेगा, ठीक है। सेकंड देखिए, if any tenant family satisfy all the above criteria, बाकी क्राइटेरिया को जो है कर रहा है, बट बी देखिए, बी कौन सा है, एक्सेप्ट बी बोला है कि वो वेजिटेरियन नहीं है, ठीक है, but does not cook non veg at the home, but वो होम पे जो कुक नहीं करते, then वो किसको पूछेगा, अपनी वाइफ को पूछेगा, ठीक है। अब ये क्राइटेरिया आप देखते हैं यहाँ पे, इसमें क्या गिवन है, यहाँ पे दिए गई कंडीशन की Mister Mohan Prasad is an Indian national and looking for a flat in Lakshmi Nagar, Lakshmi Nagar में देख रहा है, ठीक है। He lives in with his wife, ठीक है, वो अपने आप जो है अडल्ट हो गया, उसकी वाइफ अडल्ट होगी। हमने चार पर्सन देखने हैं कि चार से ज्यादा बन रहे हैं कि नहीं। वैसे इसमें क्या बोला गया, टोटल पांच होने चाहिए। पहले हम चेक करते हैं कि कितने नंबर ऑफ पर्सन है। तो ये आ गया अपने आप, उसकी वाइफ, उसकी मदर, फादर, तो ये चार हो गए, चार अडल्ट हो गए, ठीक है। And six years son and four years daughter, तो ये क्या बने, ये टोटल छह मेंबर बन रहे हैं, मतलब पहली कंडीशन को सेटिस्फाई नहीं कर रहे, ठीक है। बट यहाँ पे देखिए इसी के रिगार्डिंग यहाँ पे है कि चार से ज्यादा जो है उसमें अडल्ट नहीं बनने चाहिए, तो इस कंडीशन को तो सेटिस्फाई कर रहा है ना ये वाली। और क्या है बाकी इसमें क्या बन रहे हैं, बाकी चिल्ड्रन बन रहे हैं, तो ये चिल्ड्रन है, ठीक है। और क्या है सभी, all his family members are vegetarian, ठीक है। देखिए अब क्या क्या कंडीशन आपकी सेटिस्फाई हो रही, वेजिटेरियन है तो ये वेजिटेरियन वाली कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहा है, इंडियन नेशनल है तो यहाँ पे इंडियन नेशनल बोला गया है तो इसको भी सेटिस्फाई कर रहा है। तो क्या आएगा, जैसे कि मैंने आपसे बताया कि इसमें चार अडल्ट हैं और बाकी चिल्ड्रन हैं, तो इसमें से ये डी ऑप्शन होगी जिसमें कि वो किसको पूछेगा, अपनी जो है सन को पूछेगा, he will ask his son. तो ये ऑप्शन डी जो होगा इसका आंसर बनेगा, ठीक है। I hope आपको ये क्वेश्चन समझ आ गया होगा कि किस तरह से आपने क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना है, बस आपको इन्फॉर्मेशन के साथ स्टिक रहना है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए क्वेश्चन बोला कि Ronnie is model and looking for a personal train gym trainer, following are the selection criteria for a candidate to get selected for the role of personal trainer trainer for Ronnie. तो क्या क्या सिलेक्शन क्राइटेरिया है, उसको एक जिम ट्रेनर चाहिए, क्या क्या उसको रिक्वायरमेंट है वो देखेंगे। देखिए चार यहाँ पे कंडीशन दी है। पहली है must have completed bachelors, bachelors उसकी होनी जरूरी है। Second, must have work experience of at least three years, तीन साल का उसका ट्रेनर का एक्सपीरियंस होना चाहिए। तो ये दोनों चीजें अगर मान लो सेटिस्फाई हो रही हैं किसी की तो उसको सिलेक्ट किया जाएगा। बट देखिए इफ यहाँ पे आ गया मतलब एक कंडीशन में कुछ फेर बदल है। If a candidate fulfils criteria, सब क्राइटेरिया को फुलफिल करा है बट ए को ए जिस कंडीशन को फुलफिल नहीं कर रहा है एंड not be, ये पहले को सेटिस्फाई कर रहा है बट बी को नहीं। बी में क्या है, उसका तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, ठीक है। Then but he have done a diploma course in personal training, but उसने क्या किया, डिप्लोमा कोर्स किया है। Then he will be, he will keep that person short listed. तो क्या करेगा, उसको शॉर्ट लिस्ट करके देखेगा, ठीक है। तो क्या बोला गया, उसका बी मतलब उसका एक्सपीरियंस नहीं है बट उसकी बैचलर्स डिग्री है और उसने पर्सनल ट्रेनिंग का जो है डिप्लोमा लेके रखा है, तो उसको शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा। If a candidate fulfils criteria, कौन सा, बी को सेटिस्फाई कर रहा है बट not a, ए को सेटिस्फाई नहीं कर रहा, तो उस केस में क्या आएगा, but has done a degree course in nutrition and dietitian, nutrition और डाइटिशियन का उसने कोर्स किया है, then he will ask his manager, तब वो अपने क्या करेगा, मैनेजर को पूछेगा, ठीक है। देखिए इसमें ये बोला है या तो पहली सेटिस्फाई है तो दूसरी सेटिस्फाई नहीं है, या दूसरी सेटिस्फाई है पहली सेटिस्फाई नहीं है, तो वो हमें चीज को चेक करना है जो कि यहाँ पे गिवन है। देखो कौन है, Mikal has done a diploma, ये कैंडिडेट है, कैंडिडेट के बारे में बताया गया है, Mikal has done diploma course in personal training, personal training में डिप्लोमा कोर्स किया है, ठीक है। सेकंड है and he has two years of experience as gym trainer, gym trainer का भी उसको एक्सपीरियंस है दो साल का, बट देखो यहाँ पे तीन साल का रिक्वायर्ड था, तो ये सेटिस्फाइड नहीं है, ठीक है। सेकंड देखिए, and he is graduate from the premier institute. अब पहला तो सेटिस्फाई है ना, इसमें ए सेटिस्फाई है बट बी सेटिस्फाई नहीं है, तो बी के लिए क्या बोला इन्होंने, इन्होंने बोला है कि अगर पहला सेटिस्फाई है दूसरा सेटिस्फाई नहीं, बट उसने डिप्लोमा कोर्स किया है किसमें, पर्सनल ट्रेनिंग, जो कि इसने पहले से ही किए करके रखा है, तो क्या आएगा, तो उस पर्सन को क्या किया जाएगा, उसको शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा। तो इसमें पूछा गया कि मिकाल की सिलेक्शन होगी कि नहीं, तो उसके बारे में क्या किया गया, इसको शॉर्ट लिस्ट किए, he will keep that person short listed, ठीक है। I hope आपको ये क्वेश्चन समझ आ गया होगा, ठीक है। देखिए इसमें ऐसा नहीं था, कोई कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन नहीं था, इसमें सिंपली बोला गया कि पहले कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है दूसरी नहीं हो रही, तो उसमें क्या रिक्वायरमेंट है। अगर मान लो ये भी उसने ना किया होता, पर्सनल ट्रेनिंग ना की होती, तो हम नहीं बता सकते थे, क्योंकि इसने सिर्फ क्या किया है, सिर्फ ग्रेजुएशन है, जो कि इसमें क्राइटेरिया में फिट हो रहा है, सिर्फ ग्रेजुएशन आ रहा है, ठीक है। तो उसकी क्या होगा, उसकी सिलेक्शन नहीं हो पाती। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में क्या बोला गया है, ये भी आपका HCS 2023 का क्वेश्चन है। Vipul is short listing universities for the मास्टर्स प्रोग्राम, ठीक है, मास्टर्स प्रोग्राम के लिए शॉर्टलिस्ट कर रहा है यूनिवर्सिटीज को। He has decided following criteria for the selection of any university. कोई भी यूनिवर्सिटी सिलेक्ट करनी है उसके लिए क्राइटेरिया रखा है। Must be situated in USA और यूके, दोनों में से एक होने चाहिए, ठीक है। Must provide masters in management program, management program में मास्टर्स उसका होना जरूरी है, ठीक है, वो प्रोवाइड करने वाली होने चाहिए। तीसरा है must have tuition fee of less than US dollar thirty thousand, thirty thousand US dollar से क्या होना चाहिए, कम होनी चाहिए, ठीक है। अब अगर मान लो ये तीनों सेटिस्फाई कर रहा है तब तो उसकी सिलेक्शन कर लेगा यूनिवर्सिटी को, ठीक है। बट अगर देखिए यहाँ पे क्या बोला है डी में, if any universities, university fill all the criteria except A, A के लिए क्या बोला, मतलब जैसे वो उस यूएसए या यूके में अवेलेबल नहीं है, दो प्लेसेस में अवेलेबल नहीं है, दो कंट्रीज में अवेलेबल नहीं है, बट सिचुएट कहाँ पे कर रही है, ऑस्ट्रेलिया में सिचुएट कर रही है, then he will ask his brother for the selection of university. देखिए मान लो वो यूनिवर्सिटी है ऑस्ट्रेलिया में सिचुएट करती है और साथ ही साथ क्या है, ये सेकंड को प्रोवाइड कर रही है, थर्ड को प्रोवाइड कर रही है, थर्ड उसमें जो है क्राइटेरिया उसका सही चल रहा है, तो उसमें उस केस में क्या होगा, उसके लिए अपने ब्रदर को वो पूछेगा, ठीक है। अब देखिए ई में क्या बोला गया, if any university fulfil all the criteria except C, C में क्या बोला गया कि यूएस डॉलर थर्टी थाउजेंड से कम होना चाहिए उसकी ट्यूशन फी, बट अगर यहाँ पे जो है इसकी ट्यूशन फी ज्यादा बन रही है, ठीक है, तो उस केस में क्या होगा, उस केस में वो बोल रहा है कि but provide at least sixty to eighty percent scholarship on tuition fee, but वो सिक्सटी से लेके एटी परसेंट तक वो ट्यूशन फीस में जो है स्कॉलरशिप प्रोवाइड कर रहे हैं, तो उस क्या, उस केस में then he will ask his father for the university selection, तब वो क्या करेगा, अपने फादर को उसमें उस केस में पूछेगा, ठीक है। तो हमें बस इन चीजों का ध्यान रखना है। अब देखिए यहाँ पे पहला गिवन है कि the university of Edinburgh is situated in Ireland UK. तो देखिए पहली तो इसमें सेटिस्फाई हो रही है, हमें क्या चाहिए था यूएसए या यूके में से, तो यहाँ पे यूके में है तो सेटिस्फाई कर रहा है। सेकंड देखिए, and provides a masters in management program to all national and international student. तो हमें क्या चाहिए था, मास्टर्स ऑफ मैनेजमेंट प्रोग्राम, ये होना जरूरी है। तो ये सेकंड बेस में सेटिस्फाई हो रहा है, दो सेटिस्फाई हो गए। तीसरा देखिए, the tuition fee for the masters program is US dollar fifty thousand. अब देखिए यहाँ पे कितनी रिक्वायरमेंट थी, थर्टी थाउजेंड, बट यहाँ पे क्या बोला गया कि फिफ्टी थाउजेंड जो है इसमें रिक्वायर्ड है।
बट साथ ही साथ के लिए क्या बोला है, and provide 70% of scholarship to deserving candidate. जो डिजर्विंग कैंडिडेट होंगे उनको 75% तक का स्कॉलरशिप भी मिलेगा। अब देखिए यहाँ पे ये सारी चीजें जो है इसमें प्रोवाइड हो रही हैं, और इसमें बोला गया था यहाँ पे कि अगर मान लो बाकी सारी जो है सेटिस्फाई कर रहा है ए को भी बी को भी, बट सी को नहीं कर रहा, तो उसके केस में क्या होगा, उसमें 60 टू 80% जो है स्कॉलरशिप देने वाली वो यूनिवर्सिटी होनी चाहिए। इस केस में बन रहा है 75% कर रहा है, तो इस केस में क्या होगा, वो अपने फादर को उसमें पूछेगा सिलेक्शन के लिए। तो क्या होगा यहाँ पे, इसका विपुल का जो है डिसीजन क्या होगा, he will ask his father, ठीक है। तो ये क्या होगा उसमें ऑप्शन बी इसका आंसर बनेगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन दिया गया है, following is the selection criteria for a candidate to get selected for the role of chief information officer. CIO की सिलेक्शन के लिए ये क्राइटेरिया दिया गया है एक ऑर्गेनाइजेशन में जो कि है फिनोटेक, ठीक है। तो ये भी आपका प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन क्वेश्चन है। इसमें बोला गया कि सिलेक्शन के लिए उसके पास क्या क्या रिक्वायरमेंट है, क्या क्या क्राइटेरिया है। Must have done B tech in computer science, उसकी कंप्यूटर साइंस में होना जरूरी है। कितने परसेंट मार्क्स हैं, विद एटलीस्ट 60%, 60% से ज़्यादा होने चाहिए, कम से कम सिक्सटी, सिक्सटी से ज़्यादा, ठीक है। Must have done MBA in operation, उसकी एमबीए में एमबीए जो है ऑपरेशंस में होनी चाहिए, ठीक है। Must have work experience of at least 2 years as an IT officer, IT officer के तौर पे उसका 2 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, ठीक है। और आगे है इफ द कैंडिडेट, देखिए ये तीन चीजें होनी जरूरी है, अगर ये करता है तो सेटिस्फाई, सेटिस्फाई करता है तो उसकी सिलेक्शन हो जाएगी, बट अगर यहाँ पे कुछ चीज सेटिस्फाई नहीं करता तो क्या होगा, if a candidate fulfil all the criteria except A, देखिए इसके बीटेक नहीं है, 60% मार्क्स या 60% मार्क्स से कम है, तो क्या बोला गया, अगर ये सेटिस्फाई नहीं करता बट उसने क्या किया है, बीटेक की जगह बीसीए की है और 80% उसके मार्क्स हैं, then the case will be sent to the CEO of the company, ठीक है। तो उसका केस कहाँ पे जाएगा, CEO of the company. Second देखिए, if the candidate full fulfil all the criteria except B, B में क्या है देखिए, must have done MBA in operations, तो ऑपरेशंस में नहीं है बट उसके पास जो है more than 5 years of experience, work, work experience जो है उसका 5 साल से ज़्यादा है, तो उस केस में क्या किया जाएगा, then the case will be sent to the HR manager, ठीक है। मतलब उनके एंड पे होगा कि वो डिसाइड करते हैं उसको सिलेक्ट करते हैं कि नहीं। तो ये इसमें दो कंडीशन दी गई हैं, ठीक है। अब हमें क्या करना है, हमें चेक करना है इसको। देखो, Javed has applied for the post of CIO, in Finotech. इसने अप्लाई किया, इसके पास क्या क्या है, he has completed his B Tech with 76%। तो देखिए यहाँ पे बी टेक जो है इसने की है 76%। अब देखते हैं कि किसमें की है। इसमें ये नहीं बताया गया है कि इसमें किसमें होनी चाहिए, कंप्यूटर साइंस में होनी जरूरी थी, ठीक है, बट इसमें नहीं बताया गया। आगे है and M B A with 68% marks. M B A उसकी कितनी है, 68% मार्क्स के साथ है, जो कि इसमें एम बी ए है, ऑपरेशन में होनी चाहिए, ठीक है। और he has total 1 year of work experience as an IT officer. IT officer का उसका एक्सपीरियंस कितना चाहिए था, 2 साल का कम से कम, ठीक है। तो यहाँ पे नहीं है, तो ना तो पहला इसमें सेटिस्फाई, क्योंकि पहले में इसमें गिवन नहीं है ना कि कुछ इन्फॉर्मेशन की उसने कंप्यूटर साइंस में की है। सेकंड उसकी एमबीए ऑपरेशन में होनी थी तो उसमें सिंपली एमबीए बोला गया। तीसरा इसमें था कि 2 साल का एक्सपीरियंस जो आईटी ऑफिसर होना चाहिए कम से कम, बट इसमें क्या है सिर्फ 1 साल का है, तो इसको क्या किया जाएगा। अब तीनों ही कंडीशन को सेटिस्फाई नहीं कर रहा तो उसका मीनिंग क्या आएगा कि उसको सिलेक्ट नहीं किया जाएगा, he will not be selected, ठीक है। तो ये थे हमारे जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है, जो कुछ क्वेश्चन मैंने यहाँ पे ऐड भी किए हैं, ठीक है, क्योंकि इसमें आपको हो सकता है कि किसी की एडमिशन के रिगार्डिंग भी आ जाए, तो एडमिशन के रिगार्डिंग ये क्वेश्चन है। देखिए यहाँ पे ये क्वेश्चन है, ठीक है, यहाँ पे इसके आंसर हमें देने हैं और साथ ही साथ इसमें दिया गया है उसके पास क्या जरूरी है, ठीक है। देखिए कैंडिडेट मस्ट हैव, क्या क्या होना चाहिए, उसकी सिलेक्शन कहाँ पे होनी है, उसकी सिलेक्शन होनी चाहिए एक मेडिकल कॉलेज में, मेडिकल कोर्स में उसकी एडमिशन है, ठीक है। ये मैंने इसमें ऐड नहीं किया तो मैं इसको यहाँ पे बता रहा हूँ। कैंडिडेट के पास क्या होना चाहिए, twelfth standard with science, science में होने चाहिए विद एटलीस्ट 60% मार्क्स, मतलब कम से कम 60 हो या 60 से ज़्यादा उसमें मार्क्स होने चाहिए। Be at least 18 years of age, age as on 1/4/91, 18 या 18 साल से ऊपर होना चाहिए 1/4/91 को, ठीक है। 60%, 65% से उसके ज़्यादा मार्क्स होने चाहिए एंट्रेंस एग्जामिनेशन में, ठीक है। और be able to pay tuition fees of 400, ये पर मंथ है, and one time deposit of 15,000, ये इसमें होना चाहिए, ठीक है। ये सारी चीज़ें इसमें गिवन है। देखिए अगर ये चीज़ें नहीं है, जैसे कि if, if can pay only up to 10,000, अगर वो 10,000 तक ही पे करता है, इफ यहाँ पे लगा मतलब यहाँ पे कंडीशन में चेंज है, अगर वो 10,000 तक ही पे कर पा रहा है, बाकी चीज़ें सेटिस्फाई कर रहा है, तो उसको कहाँ पे रेफर किया जाएगा, डायरेक्टर को उसमें रेफर किया जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, if sixty less than 60% in twelfth then refer to the chairman admission. बाकी सारी चीज़ें सेटिस्फाई कर रहा है बट वो लेस देन 60% मार्क्स है। मान लो जैसे उसके जो 52% मार्क्स है, ये जो है 55% मार्क्स है, तो उस केस में क्या किया जाएगा, चेयरमैन एडमिशन को उसको रेफर किया जाएगा, ठीक है। अगर उस पर्सन का ट्वेल्थ का फाइनल रिजल्ट नहीं आया, अभी डिक्लेयर नहीं हुआ, then student must be provisionally admitted. अगर उसने उसका रिजल्ट नहीं आया तो उसको प्रोविजनली एडमिट करना होगा, ठीक है, बट बाकी कंडीशन सेटिस्फाई होनी चाहिए। अब सबसे पहले देखिए यहाँ पे रिक्वायर क्या था, Irene Fernandes has pass twelfth standard exam in science. तो देखिए ट्वेल्थ स्टैंडर्ड एग्जाम चाहिए था साइंस में, तो ये पहली कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहा है। और कितना परसेंट चाहिए था, सिक्सटी परसेंट से अबव, यहाँ पे सेवेंटी परसेंट है, मतलब पहली कंडीशन जो है इसमें सेटिस्फाई कर रही है। सेकंड देखिए, she has secured seventy five percent, कितने रिक्वायर्ड थे, सिक्सटी फाइव परसेंट ये एंट्रेंस एग्जामिनेशन में, जो कि सिक्सटी फाइव थे, मतलब सी भी इसमें सेटिस्फाई हो रही है, ठीक है। And was eighteen years old as on one seven ninety, ये पहले से ही एटीन ईयर्स की हो चुकी थी। हमें क्या था कि वन फोर नाइन्टी वन तक जो पर्सन है वो एटीन या एटीन से अबव होना चाहिए। इसमें ये बी को भी सेटिस्फाई कर रहा है। She can pay tuition fees of four hundred rupees, वो पे कर सकती है, और can pay deposit of only ten thousand. देखिए पंद्रह हजार रिक्वायर्ड थे, उसमें दस हजार ही जो है वो पे कर सकती है एक टाइम पे। तो इसमें से हमें बोला गया था कि ये जो सेटिस्फाई नहीं हो रहा। अब देखिए if can pay up to ten thousand, अगर वो दस हजार तक ही पे कर पाएगी तो उसको कहाँ पे रेफर किया जाएगा, उसको डायरेक्टर, ठीक है, डायरेक्टर को उसमें रेफर किया जाएगा। तो कौन सी इसमें से बन रही है, बाकी सारी कंडीशन सेटिस्फाइड है, बट देखिए ये भी सेटिस्फाइड है और ये जो है इसमें लास्ट जो है सेटिस्फाइड नहीं है, तो उसका मीनिंग है उसको रेफर किया जाएगा option C, that is if student is to be refer to the director. Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन भी इसी तरह का है। इस क्वेश्चन में अलग से दिया गया है, इसमें बताया क्या गया है, इसमें बताया गया है कि कैंडिडेट के पास क्या होना चाहिए। एक जो है कैंडिडेट को सिलेक्ट करना है किसके, उसको मैनेजमेंट ट्रेनी सिलेक्ट किया जाएगा, ठीक है। तो उसके केस में कुछ यहाँ पे क्राइटेरिया दिया गया, उसके लिए बोला गया है कि पोस्ट ग्रेजुएट होना चाहिए किसमें, कॉमर्स में विथ सिक्सटी परसेंट मार्क्स, और उसको क्या होना चाहिए, वो एक सीए होना चाहिए, दोनों में से एक होना चाहिए, ठीक है। बिटवीन ट्वेंटी टू ट्वेंटी फाइव उसकी एज होनी चाहिए, कब, वन ट्वेल्व नाइन्टी टू को, ठीक है, वन ट्वेल्व नाइन्टी टू तक उसकी एज इतनी होनी चाहिए, ठीक है। आगे है fluent in English and Hindi, दोनों में ही उसकी फ्लुएंसी होनी जरूरी है। और नेक्स्ट है be able to pay ten thousand as deposit to the company, ठीक है, कंपनी को डिपॉजिट देने वाला होना चाहिए टेन थाउजेंड। और नेक्स्ट है undertaking of at least five years for the company, अगर अंडरटेकिंग जो है वो फाइव ईयर्स की दे सकता है, ठीक है, मतलब एक टाइप का वो बॉन्ड साइन कर रहा है कंपनी के साथ, उसका जो है यहाँ पे वो अंडरटेकिंग देने वाला होना चाहिए, तब उसको सिलेक्ट किया जाएगा। अगर इन सभी कंडीशन को सिलेक्ट जो है सेटिस्फाई करता है उसकी सिलेक्शन हो जाएगी। बट अगर उसके पास नहीं होगा, मान लीजिए जैसे किसी एक कंडीशन को सेटिस्फाई नहीं करा, if candidate satisfy all except A, A में क्या है, ए में गिवन है इसमें कि वो पोस्ट ग्रेजुएट नहीं है या सीए नहीं है, मान लो ग्रेजुएट ही है बट सारी कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहा है, तो उस केस में क्या किया जाएगा, उसको रेफर किया जाएगा MD of the company, managing director of the company, ठीक है। If candidate satisfy all the conditions except D और ई, डी एंड ई और देखिए डी और ई इकट्ठी या फिर इनमें से कोई एक, अगर इनको सेटिस्फाई नहीं करता then he should be refer to the chairman of the company, ठीक है। मान लो जैसे कि ये डी और ई, वो टेन थाउजेंड तक जो है पे नहीं करने वाला, उससे कम पे करने वाला है, या वो देना ही नहीं चाहता, या उसके पाँच साल की अंडरटेकिंग के तीन साल की अंडरटेकिंग देना चाहता है, तो उसके केस में किसको कहाँ पे भेजा जाएगा, उसको चेयरमैन ऑफ द कंपनी में उसको रेफर किया जाएगा। अब देखिए यहाँ पे क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन देखिए यहाँ पे 22 इयर्स ओल्ड, हमें कितने रिक्वायर्ड थे, हमें रिक्वायर्ड थी 20 से 25, ठीक है, 20 से 25 साल के बीच में, 22 साल के ये ऑलरेडी है। Raju is post graduate in commerce, हमें क्या चाहिए था, पोस्ट ग्रेजुएट कॉमर्स में चाहिए था, जो कि यहाँ पे सेटिस्फाई कर रहा है। कितने परसेंट मार्क्स, 60 परसेंट यहाँ पे रिक्वायर्ड थे, जो कि सेटिस्फाई हो। तो पहली कंडीशन सेटिस्फाइड है, ठीक है, पहली कंडीशन सेटिस्फाइड है। He is fluent in Hindi only, अब देखिए हमें क्या रिक्वायर्ड था, हिंदी और इंग्लिश दोनों में रिक्वायर्ड था, बट यहाँ पे इसके रिगार्डिंग ऐसा भी नहीं दिया गया कि हिंदी में ही जो फ्लुएंट है या इंग्लिश में ही फ्लुएंट है, तो ऐसा तो कुछ नहीं बताया गया ना, तो इस वजह से ये जो कंडीशन इसमें सेटिस्फाई नहीं करते। आगे देखिए, he can pay the required deposit, वो डिपॉजिट देने के लिए तैयार है, और is also ready to give five years undertaking, इसको भी देने के लिए तैयार है, ठीक है। ये जो है इसमें एज का भी क्राइटेरिया सेटिस्फाइड है, बट वो सिर्फ बोलता हिंदी है, हिंदी में ही फ्लुएंट है, तो उसके केस में उसको सिलेक्ट नहीं किया जाएगा, ठीक है। If the candidate can if the candidate can not be selected as management training, तो इसको ऑप्शन बी, क्योंकि इसके बारे में कुछ भी नहीं बताया गया, ठीक है, तो ये इसमें क्या आएगा, ऑप्शन बी, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, देखिए Shanten Desh Gupta is 27 years old, ठीक है। एज का क्राइटेरिया जो है इसमें, चलिए पहले हम इसको पढ़ लेते हैं कि हमें क्या रिक्वायर्ड है। इसमें बोला गया है कि साइंस ऑफिसर और असिस्टेंट साइंस ऑफिसर की जो रिक्वायरमेंट है उसको फिल फुलफिल करने के लिए कुछ क्राइटेरिया यहाँ पे दिया है कि कैंडिडेट के पास क्या क्या चीजें होना जरूरी है, ठीक है। तो बोला गया था candidate must be not above thirty years of the age, कब तक, फर्स्ट अगस्त 1995। तो वो जो है इसमें कंडीशन बोली गई है कि 30 साल से ऊपर नहीं होना चाहिए। The candidate must be an MSc with at least 65% marks, 65% marks उसके होने चाहिए। The candidate must have submitted at least one paper on science during his academic career. उसके एकेडमिक करियर में कम से कम एक पेपर उसका सबमिट हुआ होना चाहिए, ठीक है, ये इसमें कंडीशन बताई है, ठीक है। The candidates application must be accompanied by the recommendation of professor of his institute. किसी एक प्रोफेसर की उसमें रिकमेंडेशन होना जरूरी है, ठीक है, ये इसमें बोला गया है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए इसमें पहला क्या आ गया, एज का क्राइटेरिया, दूसरा आ गया उसका 65% एमएससी में, तीसरा कम से कम एक पेपर उसका साइंस में होना चाहिए, और चौथा इसमें कि उसका रिकमेंडेशन लेटर होना जरूरी है किसी एक प्रोफेसर का। The candidate should have obtained at least 60% marks in the interview that carries full marks कितने, 150, and each question is of 1 marks. देखो अगर हम इसका 60% निकाल के देखें तो कितना बनता है, फिर 150 का 60% बनता है 90, तो 90 मार्क्स का होना इसमें जरूरी है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या बोला गया है कि किन कंडीशन को अगर वो सेटिस्फाई ना करे तो उसके लिए कुछ और कंडीशन दी है। देखिए जैसे कि अगर पहली कंडीशन को सेटिस्फाई नहीं करता, क्या उसकी एज अगर ज़्यादा है, ठीक है, तो बाकी कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहा है, तो हिज और her case may be refer to the MD of MD personnel, ठीक है, उसको मैनेजमेंट डायरेक्टर जो है पर्सनल को उसको सिलेक्ट किए जो है रेफर किया जा सकता है अगर उसकी एज जो है 30 ईयर से अबव है, ठीक है। सेकंड क्या बोल रहा है, सेकंड को अगर इसमें सेटिस्फाई नहीं करता, जिसमें कि क्या बोला गया है कि उसके एमएससी होने चाहिए और 65% होने चाहिए। अगर ये बोला गया है कि ये एमएससी नहीं है और 65% से मार्क्स से कम है उसमें, ठीक है, आ, बट उसने क्या किया, उसने एक से दो से ज़्यादा पेपर जो उसमें सबमिट किए हैं, ठीक है, तो उस केस में उसको अपॉइंट किया जाएगा असिस्टेंट साइंस ऑफिसर। उस केस में उसको असिस्टेंट साइंस ऑफिसर जो है सिलेक्ट किया जाएगा, ठीक है। थर्ड देखो, तीसरा क्या है, कैंडिडेट ने अगर जो है कम से कम एक जो है पेपर इसमें सबमिट ना किया हो तो उस केस में क्या होगा, उसको थर्ड देखिए, थर्ड अब अगर उसमें ये ना किया हो बट हैज 75% और मोर मार्क्स इन एमएससी, अगर एमएससी में उसके 75% या उससे ज़्यादा मार्क्स हैं, then he और she may be appointed as science officer. अब देखिए इसके हम पहले इनको पढ़ लेते हैं जो आंसर्स हैं। आंसर देखिए यहाँ पे क्या क्या गिवन है। इधर candidate should be appointed as science officer, If the candidate should be appointed as assistant science officer, if the uh, case need to be referred to MD personnel, जो कि ये दिया गया, ठीक है। तो ये तो तीन इसी से हैं, ठीक है। If the candidate, uh, if the data inadequate, that is if it is not possible to decide, अगर ऐसा हो हम डिसाइड नहीं कर पा रहे तो वो क्या होगा, option D. If the candidate is not to be selected, अगर हो सकता है कि उसमें उसकी सिलेक्शन ही ना हो, ठीक है। तो अब देखिए हम इसमें क्या करने हैं, पहला देखिए शंत शंतेन देन गुप्ता, शंतेन देस दास गुप्ता is 27 years old, हमें कितना रिक्वायर्ड था, 30 ईयर से कम होना चाहिए, तो पहली तो उसमें कंडीशन सेटिस्फाई कर रही है, ठीक है। He is MSc and obtain 67% marks, कितने रिक्वायर्ड थे 65, इसमें 67 है तो सेकंड भी सेटिस्फाई हो रही है, ठीक है, एमएससी है वो। और he has obtain 90 marks in the interview, interview में 90 मार्क्स ही रिक्वायर्ड थे तो ये भी सेटिस्फाई हो रहा है, ठीक है। He has submitted a paper during his academic career, अब देखिए ये भी था इसमें कि एक पेपर जो है इसमें बताया गया कि इसने सबमिट किया है, बट क्या इस चीज के बारे में बताया गया कि इसके किसी एक प्रोफेसर का जो है रिकमेंडेशन लेटर है, नहीं बताया गया। तो इस केस में अब जो बाकी चीजें तो सेटिस्फाई कर रहा जो रिक्वायर्ड थी, बट इस चीज को वो सेटिस्फाई नहीं कर रहा है, इसका मतलब है कि इसके बारे में हम नहीं बता सकते। If the data are inadequate that is it is not possible to decide, हम उसके बारे में डिसाइड नहीं कर सकते, ठीक है, अपनी परसेप्शन नहीं लगा सकते, हम डिसाइड नहीं कर सकते, ठीक है। चलिए ये इसमें था। तो ये थे हमारे कुछ क्वेश्चंस और previous year question. I hope आपको ये कॉन्सेप्ट समझ आ चुके होंगे। And that is all for now. Thank you for your cooperation.